अफसर बनना चाहते हो तो कहीं और क्यों जाना, गूगल Play Store से हमारी app ias with harimohan download करो और तैयारी शुरू करो।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों मैं लगातार कवर करता रहा हूँ, लगातार आप लोगों से इस मामले में डिस्कशन करता रहा हूँ कि कैसे लोग धर्म के नाम पर एक दूसरे से लड़ते रहते हैं और मुद्दे आए दिन कुछ ना कुछ बनते रहते हैं। ऐसा ही एक मुद्दा France और Al Qaeda के बीच डेवलप हो चुका है। France जिसके अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर ये लोग आप अपने आप को इतना ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर सोचते हैं कि ये लोग किसी भी धर्म के बारे में कुछ भी उल्टा सीधा बोलते हुए या किसी भी तरीके से खुले तौर पर क्रिटिसाइज़ करते हुए या कुछ भी मजाक उड़ाते हुए देर नहीं लगाते। और दूसरी तरफ एक धर्म इस्लाम, इस्लाम अपने आप में बहुत ही लाजवाब धर्म है, कोई भी धर्म बुरा नहीं होता, समस्या उसको मानने वालों के साथ होती है। तो इस्लाम के मानने वालों ने जिस तरीके से इसकी एक अवधारणा बना दी, उसके अंदर एक अवधारणा ये भी है कि आप इसका पोस्टर या किसी भी तरीके से प्रॉफिट मोहम्मद की मूर्ति या फ़ोटो नहीं बना सकते। अब अवधारणा इस तरीके की बनी हुई है, है नहीं है, लेकिन उसके पीछे क्या किसी एक इंसान या कहीं पर कुछ लिखा है, इसके बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं है कि क्या अगर इस मूर्ति बनाने वाले को क्या सज़ा दी जाए, क्या उस पर टेररिस्ट अटैक किए जा सकते हैं, क्या उस नाम पर सैकड़ों लोगों की जान ली जा सकती है। इस मामले में कुछ कहीं पर भी कोई मेंशन नहीं है जहाँ तक मुझे नॉलेज है। ऐसी सिचुएशन में क्योंकि कोई भी धर्म जो है वो गर्दनें उतारने, गर्दन उतारने का आ, पैगाम नहीं देता, लेकिन इसे मानने वाले जिस तरीके से लोगों की गर्दन फुटबॉल बनाते हुए देर नहीं लगाते, उससे तो हालात यही लगते हैं कि आ, शिक्षा कुछ और है लेकिन उसका इंटरप्रिटेशन कुछ और ये आ रहा है। ऐसी सिचुएशन में France के अंदर France के राष्ट्रपति इमैनुअल जो मैक्रॉन, इनको अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इनके ऊपर भी आरोप है और Al Qaeda ने इनके ऊपर भी आरोप ये लगाया है कि इन्होंने भी चार्ली हेब्दो, चार्ली हेब्दो ये इस तरीके के कार्टून छापे हैं, इस तरीके की ये मतलब ये चार्ली हेब्दो नाम की एक मैगज़ीन है जो दुनिया के, के जितने भी लीडर्स हैं उन सबका मजाक उड़ाती है और बहुत ही व्यंग्यात्मक तरीके से या फिर बहुत ही सार्केस्टिक वे में किसी के भी बारे में उल्टे सीधे पोस्टर्स वगैरह छापती रहती है। नॉर्मली एक मजाकिया टाइप का कार्टून चैनल या कार्टून का के तौर पर चलने वाला अखबार है। अब ये फ्रीडम ऑफ स्पीच को मानने वाले हैं तो इन्होंने 2009 के अंदर प्रॉफिट मोहम्मद की जो है फ़ोटो छापी, जिसके एवज़ में या जिसका जिसका बदला लेने के लिए इनके ऊपर 2015 में अटैक हुए। 2015 में जो अटैक हुए उसके अंदर लगभग लगभग बारह लोग मारे गए, जिसमें से आठ तो चार्ली हेब्दो के अंदर काम करने वाले कर्मी थे, लेकिन बाकी अगर सिचुएशन देखी जाए तो बहुत सारे दूसरे लोग भी मारे गए। फिर टेररिस्ट अटैक्स लगातार हुए, कभी ट्रक चढ़ाया जा रहा है, कभी और। कहने का ओवरऑल मतलब ये है कि धार्मिक भावनाओं के नाम पर ये दोनों आपस में भिड़े हुए थे। 2019 के अंदर तक, 2019 तक ये टेररिस्ट अटैक्स चल रहे थे, लेकिन अब 2020 के अंदर उन टेररिस्ट अटैक्स को करने या उनसे जुड़े हुए लोग जो हैं उनका एकदम उनके बारे में अब ये खबर आ रही है कि अब उनके ऊपर ट्रायल शुरू होगा। हम तो भारत के जुडिशियल सिस्टम को ही इस तरीके से मानते हैं लेकिन थे, लेकिन आज के दिन France का भी यही हाल है। दिखाई दिया कि उनका ट्रायल शुरू हुआ। उसी ट्रायल के नाम पर या उसी बरसी के नाम पर चार्ली हेब्दो ने 9 सितंबर को एक बार फिर से वही पोस्टर्स छाप दिए। अब वही पोस्टर छाप दिए और उसके अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर जो इनके इमैनुअल मैक्रॉन जो इनके राष्ट्रपति हैं उनके उन्हों वो भी इस फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर मैगजीन के साथ खड़े हुए नजर आए। तो ऐसे में Al Qaeda ने खुले तौर पर धमकी दी है कि या तो आप मान जाओ कि इनका Al Qaeda अगर किसी को याद ना हो तो ओसामा बिन लादेन इनका हीरो Al Qaeda का, वैसे तो अब इसके बारे में क्या बताया जाए अल्टीमेट लेवल पर, लेकिन इन्होंने या इस ग्रुप ने धमकी दी है कि चार्ली हेब्दो को ये नहीं समझना चाहिए कि 2015 के बाद एक ही बार अटैक होगा, दोबारा नहीं होगा। जब तक ये छापते रहेंगे तब तक अटैक होता रहेगा। इन शॉर्ट ये है, खुले तौर पर धमकी दी कि आपके ऊपर हम दोबारा अटैक करेंगे, तैयार रहना। तो दोस्तों असलियत में धर्म के नाम पर एक और खुली धमकी दी जा चुकी है, या धर्म के नाम पर एक और अटैक की तैयारी की जा चुकी है। अब देखते हैं इसके अंदर किस मामले में कहाँ तक पहुँचा जाता है। अब उम्मीद, हम तो यही सजेशन देंगे, हम तो यही अपनी तरफ से दुआ देंगे, दुआ करेंगे कि ऐसा कुछ ना हो, किसी बेज़ुबान की या किसी निर्दोष की जान ना जाए। लेकिन मजबूरी यही है कि इन लोगों की राजनीति और धर्म के नाम पर क्रिटिसिज्म के चलते सिचुएशन थोड़ी सी ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं। बाकी देखिए आगे इसमें क्या होता है। तब तक के लिए धन्यवाद।